हेलो एवरीवन, जैसे कि हमने लास्ट अपने इंट्रोडक्शन वीडियो में हमने बताया था कि हमारे पास सिलेबस में फाइव यूनिट्स हैं। अब फाइव यूनिट्स में हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे हमारा Unit 1। अब Unit 1 का सिलेबस है ये, जो हमने अपनी लास्ट वाली वीडियो में भी आप लोगों से शेयर किया था। और ये चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी कि हम अपना पहला लेक्चर स्टार्ट करेंगे एटॉमिक एंड मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर से, जो कि हम पार्ट टू में कंप्लीट करेंगे, यानी पार्ट वन एंड पार्ट टू। तो हम पार्ट वन में टॉपिक्स कंप्लीट करेंगे MO diagram N two molecule का, O two molecule का, CO molecule and NO molecule का। Let's start. अब हमारे पास ये चीज़ आती है कि हमारे एग्जाम में क्वेश्चन किस तरीके से आएगा। हमारे एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, जैसे मैंने लिखा हुआ है already, draw the molecular orbital diagram of N two, that is N two molecule, what is its bond order and also discuss it magnetic behavior on the basis of MOT. MOT is molecular orbital theory. तो अब यहाँ पे आपको क्या चीजें बतानी है कि आपको MO diagram बताना है, यानी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम किसका, N two molecule का। तो उसके लिए आपको सबसे पहले एक चीज याद रखनी है कि आपका N two molecule हमेशा तब बनेगा जब आपके दो नाइट्रोजन एटम कंबाइन होंगे। यानी आपने सबसे शुरू में क्या लेना है, N की कॉन्फ़िगरेशन लेनी है। यानी इसकी कॉन्फ़िगरेशन आपको पता है one S two, two S two, two P, two P three. अब यहाँ पे क्या होगा कि जैसे ही आपने कॉन्फ़िगरेशन इसकी लिखी, यानी इसका एटॉमिक नंबर आपके पास क्या है, सेवन। इस सेवन से आपने लिखा one S two, two S two, two P three. अब जैसे ही आपने कॉन्फ़िगरेशन लिखी तो आपको ये पता चला कि आपने कॉन्फ़िगरेशन किस ऑर्डर में लिखी, यानी आप हमेशा क्या कहते हैं कि हमने इसकी कॉन्फ़िगरेशन लिखी इंक्रीजिंग एनर्जी लेवल के ऑर्डर में। यानी आप इस बात से क्या समझ रहे हैं, इसका मतलब ये हुआ कि आपने ये बताया कि वन एस ऑर्बिटल की एनर्जी कम है as compare to two S orbital, और यहाँ पे आप क्या बोल रहे हैं कि टू पी की एनर्जी आपकी इन तीनों में सबसे ज्यादा है। अब आप क्या करेंगे, दो नाइट्रोजन के एटम्स लेंगे और उनसे कंबाइन करके क्या करेंगे, आप मॉलिक्यूल बनाएंगे। यानी आपको एक चीज ये याद रखनी है कि आपने दो एटम से कंबाइन करके क्या बनाना है, मॉलिक्यूल बनाना है। और वो मॉलिक्यूल तब बनेगा जब आप इनकी एटॉमिक ऑर्बिटल्स को, यानी इनकी एटॉमिक ऑर्बिटल्स को कंबाइन करके मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बना रहे हो। अब बीच में आपकी क्या बनेगी, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स। अब ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स आपकी बनती हैं बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स और एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स। अब आपने इसको बोला नीचे वाले को बॉन्डिंग ऑर्बिटल और ऊपर वाले को बोला एंटी बॉन्डिंग। अगर हम बात करेंगे वन एस की, यानी आपने जैसे कॉन्फ़िगरेशन लिखी है उसी तरीके से आपने यहाँ पे इसकी ऑर्बिटल्स ली और उन ऑर्बिटल से आपने क्या बनाया उसके बॉन्डिंग और एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स। अब आपको ये पता है कि आपने वन एस लिया तो वन एस से हमेशा क्या बनेगा, सिग्मा बॉन्ड बनेगा, और सिग्मा बॉन्ड आपका कहाँ बन रहा है, वन एस में। अब इसी तरीके से आपने क्या बनाया, एंटी बॉन्डिंग आप इसको बोल रहे हो, तो एंटी बॉन्डिंग का मतलब ये है कि आपने सिग्मा स्टार से इसको डिनोट किया और ये कहाँ बना आपका, वन एस ऑर्बिटल में। अब मैंने ये चीज आपको पहले भी बोली कि आप उसी तरीके से चलेंगे जैसे आपने कॉन्फ़िगरेशन को लिखा है। अब इस तरीके से ही आपने क्या करना है, टू एस ऑर्बिटल ले लेनी है और ये टू एस ऑर्बिटल है आपकी नाइट्रोजन एटम की, ये पहले नाइट्रोजन की और ये आपकी दूसरे नाइट्रोजन की। अब इसी तरीके से आप इस एटॉमिक ऑर्बिटल को क्या करोगे, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में स्प्लिट करोगे। अब ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल आपकी कैसी बनेगी, वही आपकी बॉन्डिंग ऑर्बिटल और एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल। अब आप बॉन्डिंग ऑर्बिटल की बात कर रहे हो टू एस ऑर्बिटल की, तो यानी यहाँ पे एस में दोबारा से आपका क्या बनेगा, सिग्मा बॉन्ड बनेगा और सिग्मा स्टार बॉन्ड बनेगा। यहां तक ये चीज सबको क्लियर हो जानी चाहिए कि आपकी एस ऑर्बिटल में हमेशा क्या बनेगा, सिग्मा बॉन्ड बनेगा, और ये सिग्मा आपका तब बनेगा जब आप किसकी बात कर रहे हो, बॉन्डिंग ऑर्बिटल की बात कर रहे हो। और वहीं जब आपने एंटी बॉन्डिंग की बात करी तब आप क्या बात करेंगे कि वहां पे आपका सिग्मा स्टार बन रहा है। अब आपको एक चीज याद रखनी है कि आपको पता है कि आपकी पी में ऑलरेडी तीन ऑर्बिटल्स हैं, यानी अगर आप इसको टू पी बोल रहे हैं पहले नाइट्रोजन का और ये आपका टू पी है सेकेंड नाइट्रोजन का, तो यहाँ पे आपको क्या चीज पता है कि ये इसमें two P X, two P Y और टू पी जेड, इस तरीके से। अब आपको यहाँ पे एक चीज ध्यान रखनी है कि आपने पी ऑर्बिटल में हमेशा सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन्स पहले फिल करने हैं और उसके बाद आप क्या करोगे, पेयरिंग करोगे। अब जैसे यहाँ पे पता है कि टू एस में हमारे कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो उसमें आपको पेयरिंग का ध्यान नहीं रखना है, हमेशा पी में ध्यान रखना है। और एक चीज और मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगी कि हमारा पी में स्प्लिट किस तरीके से होगा। जैसे हमारे पास एस ऑर्बिटल है, तो एस को तो आपने बॉन्डिंग एंटी बॉन्डिंग में इस तरीके से ब्रेक कर दिया कि आपका ये वन एस है, यहाँ पे ये सिग्मा वन एस बन गया और यहाँ पे आपका सिग्मा स्टार वन एस बन गया। लेकिन पी में आपका क्या आता है, पी में आपका सिग्मा बॉन्ड भी आता है और पाई बॉन्ड भी आता है। आपको अब ये चीज याद रखनी है कि ये आपका सिग्मा बॉन्ड और पाई बॉन्ड बना किस तरीके से, ये मैं चीज आपको अब बताऊंगी। ये आया आपका वैलेंस बॉन्ड थ्योरी जब आपकी स्टार्टिंग में आई थी तब इस थ्योरी ने आपको बताया था कि आपका सिग्मा और पाई बॉन्ड किस तरीके से बनेगा। तो इन्होंने आपको क्या बताया था कि कोवेलेंट बॉन्ड जो आपका बन रहा है, यानी इनिशियली आपका कोवेलेंट बॉन्ड जो है वो किस तरीके से बना। तो ये किस चीज का कंसेप्ट लाए थे, ये कंसेप्ट लाए थे वैलेंस बॉन्ड थ्योरी वाले कि आपका ऑर्बिटल्स ओवरलैप करके, यानी ओवरलैपिंग का कंसेप्ट ये लाए थे ऑर्बिटल में। उससे इन्होंने क्या बताया था कि आपका बॉन्ड फॉर्मेशन हो रहा है, वो बॉन्ड फॉर्मेशन आपका कोवेलेंट बॉन्ड होगा और वो कोवेलेंट बॉन्ड आपके कितने टाइप्स के हैं, सिंगल, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड, यानी इस तरीके से आपके बॉन्ड बनते हैं। और ये कैसे बन रहे हैं, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो आप अगर ऑर्बिटल की बात करें तो आपके पास ऑर्बिटल्स कौन सी हैं, यानी ऑर्बिटल्स की अगर आप बात करें तो आपके पास ऑर्बिटल्स हैं एस पी, डी और एफ। यहाँ पे अभी तक हम क्या बात करेंगे, सिर्फ और सिर्फ एस और पी की बात करेंगे, क्योंकि हमने अपने कॉन्फ़िगरेशन में नाइट्रोजन तक लिखा है और नाइट्रोजन में हम क्या लिख रहे हैं, one S two, two S two, two P three. अब यहाँ पे आपका क्या आता है, सिर्फ एस और पी। अब एस और पी की शेप आपको पता होना चाहिए, यानी जब भी आप ओवरलैपिंग कराएंगे तो उसके लिए आपको क्या पता होना चाहिए, शेप पता होना चाहिए। तो यानी ओ की शेप आपकी कैसी है, स्फेरिकल शेप है। अब ये ओवरलैप करेगा दूसरे एटम के एस के साथ। अब हमने ये बात करी कि जब हमारा N2 का मॉलिक्यूल बन रहा है तो वो वन एस के साथ कंबाइन कर रहा है दूसरे एटम के वन एस के साथ, तो ये ओवरलैप करेंगे। और ये ओवरलैप किस तरीके से करेंगे, ये ओवरलैप इस तरीके से करेंगे। तो यानी आपका बॉन्ड फॉर्मेशन होगा जो कि आपका एस एस ऑर्बिटल में होगा, और आप हमेशा क्या कहेंगे, ये आपका सिग्मा बॉन्ड बनेगा। अब इसी तरीके से आपका एस पी के साथ भी ओवरलैपिंग करेगा, यानी ये हमारा अगर पी ऑर्बिटल है जिसकी डम्बल शेप है तो ये आपका एस के साथ भी ओवरलैपिंग करेगा। एस आपका कैसा है, स्फेरिकल शेप, जो मैंने आपको अभी बताया ऊपर कि एस की शेप हमेशा कैसी रहेगी, स्फेरिकल शेप रहेगी। तो ये पी के साथ भी कंबाइन करेगा, तो पी के साथ भी ये कंबाइन करेगा, यानी ओवरलैप कर लेगा।
अब ये आपका कंबाइन करेगा इस तरीके से। तो यानी बॉन्ड फॉर्मेशन हमेशा कहाँ होगी, बॉन्ड फॉर्मेशन आपकी वहां होगी जो आपका ओवरलैप्ड पार्ट होगा, यानी आपका बॉन्ड फॉर्मेशन यहाँ होगी, यानी शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इस पोर्शन में होंगे और तब जाके आपका क्या बनेगा, बॉन्ड बनेगा। अब आपको क्या करना है कि आपने कहाँ बॉन्ड बनाया, एस और पी में। यहाँ पे भी हमेशा आपका क्या बनेगा, सिग्मा बॉन्ड बनेगा, ठीक है। अब इसी तरीके से अगर मैं ये कहूं कि पी भी तो आपका ओवरलैपिंग करेगा पी ऑर्बिटल के साथ, यानी अगर मैं ये कहूं पी की डम्बल शेप है और ये इस तरीके से, अभी मैंने क्या किया था कि पी की ऐसी शेप लिखी थी और अब मैंने ये ऐसी शेप लिखी है, तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका पी ओवरलैपिंग कैसे करेगा, दोनों तरीके से कर सकता है। अब ये जो ओवरलैपिंग हो रही है आपकी, ये कैसी है, हेड ऑन हेड ओवरलैपिंग, कि आपका ये इधर वाला, ये जो हेड वाला पोर्शन है ये कंबाइन कर रहा है इसके इस हेड से। अब आप इधर क्या बोल रहे हो कि ये ओवरलैपिंग कैसी हो रही है, ये आपकी है साइड वाइज ओवरलैपिंग, ये आपकी है साइड वाइज ओवरलैपिंग, और बॉन्ड फॉर्मेशन होगा आपका दोनों में, एक में आपका इस तरीके से और दूसरे में आपका इस तरीके से। ये आपका यहाँ पे ओवरलैपिंग हो गया और इसका इस तरीके से ओवरलैपिंग हो गया। तो ये आपका यहाँ पे और ये आपका ये ओवरलैप वाला पार्ट हो गया। तो बॉन्डिंग आपकी कहाँ बन रही है, यानी जहां पे आपका ओवरलैपिंग वाला पार्ट है, यानी बॉन्ड फॉर्मेशन हमेशा कहाँ पे होगी, जो आपका ओवरलैप पार्ट है। अब आपको ये चीज हमेशा पी में याद रखनी है कि पी में आपका यहाँ पे क्या बना, जब आपकी हेड ऑन हेड ओवरलैपिंग हुई तब आपका कैसा बॉन्ड बना, सिग्मा बॉन्ड बना। और जब एक सिग्मा बॉन्ड बन गया तो वहां पे head on head overlapping further होने के चांसेस नहीं रहे। उसके बाद आप क्या करेंगे, पी में जो फर्दर ओवरलैपिंग्स होंगी वो कैसी होंगी, वो आपकी होंगी साइड वाइज ओवरलैपिंग। अब ये साइड वाइज ओवरलैपिंग कैसा बॉन्ड बनाएगी, ये आपका पाई बॉन्ड बनाएगी। अब हम क्या बता रहे हैं अपने एमओ डायग्राम में कि हमारी पी में तीन ऑर्बिटल है, यानी हम टू पी की बात करें नाइट्रोजन में तो कैसे बोल रहे हैं हम कि ये टू पी एक्स है, ये टू पी वाई और ये टू पी जेड। तो ऑब्वियसली बात है कि हमारा पी में तीन बार ओवरलैपिंग हो रही है और तीन तरीके के बॉन्ड बन रहे हैं। तो अगर हम ये इमेजिन कर लें कि हमारा सिग्मा बॉन्ड जो एक बार फर्स्ट ओवरलैपिंग करके बना रहा है तो वो सिग्मा बॉन्ड आपका टू पी जेड में बना रहा है, तो उसके बाद फर्दर जो ओवरलैपिंग होगी वहां पे कैसा बॉन्ड बनेगा, पाई बॉन्ड बनेगा।
As it is two p x में भी आपका क्या बनेगा, पाई बॉन्ड बनेगा। अब ये कंसेप्ट आपको हमेशा अपने एमओ डायग्राम में याद रखना है। और एक चीज और आपको याद रखनी है कि सिग्मा की एनर्जी डिफरेंट होगी और इन दोनों की एनर्जी आपकी डिफरेंट होगी। अब इसी के बेसिस पे आप क्या करेंगे, अपना डायग्राम फर्दर कंटिन्यू करेंगे। अब हमें ये पता है कि हमारा यहाँ पे सिग्मा बॉन्ड बन रहा है और यहाँ पे हमारा पाई बन रहा है। सेम इधर वाले नाइट्रोजन के लिए भी यही सेम चीज फॉलो होगी कि इधर पाई सिग्मा बॉन्ड बना और इधर हमारा पाई बॉन्ड बन गया। अब इसमें जब हम ये चीज कह रहे हैं कि हमारे सिग्मा की एनर्जी अलग है और पाई की एनर्जी अलग है, तो हमारे पास स्प्लिट करने का तरीका भी दो तरीके से होगा कि हमारा सिग्मा अलग एनर्जी लेवल शो करेगा और पाई एनर्जी लेवल अलग शो करेगा। तो उसके लिए हमें एक चीज याद रखनी है हमेशा कि जब हमारे इलेक्ट्रॉन्स की वैल्यू यानी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, यानी जब हम एन की बात कर रहे हैं यानी एन टू मॉलिक्यूल बना रहे हैं दो नाइट्रोजन से, तो वहां पे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हुए, सेवन प्लस सेवन फोर्टीन। अब ये फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स यानी टू से लेके यानी हाइड्रोजन से लेके हम अगर एन टू तक की बात करें तब वहां पे आपका क्या होगा, कौन सा पैटर्न फॉलो होगा। वहां पे आपको एक चीज हमेशा याद रखनी है कि आपको पैटर्न फॉलो करना है टू वन टू वन, यानी टू का मतलब दोनों पाई बॉन्ड और वन का मतलब सिग्मा बॉन्ड। इसी तरीके से ये ऊपर के आपके क्या हो गए, ये आपके बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स और ये आपके एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स। अब इसमें टू का मतलब आपको हमेशा ये सिग्निफाई करेगा कि दोनों पाई बॉन्ड्स। अब हमने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने की बात करी नाइट्रोजन में, फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स की। अब फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स के लिए आप कौन सा पैटर्न ड्रॉ करेंगे, टू वन टू वन। तो इसको आप स्प्लिट करते हुए चलेंगे इस तरीके से कि आपने नीचे क्या बनाया, टू, दैट इज दोनों पाई बॉन्ड, और पाई बॉन्ड आपके कहाँ बन रहे हैं, टू पी एक्स में, और कैसा बना, पाई बॉन्ड यानी पाई टू पी एक्स, और इसको लिखा पाई टू पी वाई। अब इसी तरीके से आपका वन आप सिंबलाइज कर रहे हो किसके लिए, सिग्मा बॉन्ड के लिए, और सिग्मा बॉन्ड आपका कहाँ बन रहा है, टू पी जेड में। अब इसके बाद आपको क्या करना है, सेम एज इट इज इसके एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स बनाने हैं, यानी इसी के एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स। और आप क्या बोल रहे हैं कि एंटी बॉन्डिंग में भी आपका क्या है, पाई की एनर्जी नीचे, यानी अब एंटी बॉन्डिंग की बात हो रही है तो pi star two p x, और इधर क्या आ जाएगा आपका pi star two p y. अब सेम उसी तरीके से आपका क्या आ जाएगा, sigma star two p z.
अब इसमें किसी को भी स्प्लिट करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, क्योंकि अब तक स्टूडेंट्स कंफ्यूज इसी चीज में रहते हैं कि आपको स्प्लिट किस तरीके से करना है और डायग्राम कैसे बनाने हैं। इसमें आपको सबसे पहले ये चीज याद रखनी है कि आपको एटॉमिक ऑर्बिटल यानी नाइट्रोजन की एटॉमिक ऑर्बिटल से दूसरे नाइट्रोजन ऑर्बिटल के साथ मिक्स करके मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स बनानी है। तो ये आपकी क्या है, एटॉमिक ऑर्बिटल्स, यानी इनको मैं मेंशन कर दूं एटॉमिक ऑर्बिटल्स, और ये मिडल में क्या बन रही है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स। और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स है किस तरीके की, जहां पे आपका सिग्मा बॉन्ड बन रहा है और पाई बॉन्ड बन रहा है। अब आपको इसमें इलेक्ट्रॉन्स फिल करने हैं। अब आपको ये बताना है कि इलेक्ट्रॉन्स की ओवरलैपिंग हुई किस तरीके से। आपको कॉन्फ़िगरेशन से पता चल रहा है कि इस नाइट्रोजन के पास एस में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब इसके बाद टू एस में इसके पास टू इलेक्ट्रॉन्स, इसी तरीके से पी में कितने इलेक्ट्रॉन्स, थ्री। अब आपको ये चीज मैंने पहले भी बताई है कि पी में हमेशा कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, टोटल सिक्स, और हम सिक्स को कैसे फिल करेंगे, वन बाय वन, यानी पेयरिंग आप सबसे बाद में शुरू करेंगे। इसी तरीके से इसके इलेक्ट्रॉन्स फिल कर लें कि यहाँ पे आपके कितने इलेक्ट्रॉन्स, टू इलेक्ट्रॉन्स। इसके बाद आपके टू एस में टू इलेक्ट्रॉन्स, और ये सारी चीजें कहाँ से पता चली, आपको कॉन्फ़िगरेशन से पता चली। अब इसके बाद आपको ये देखना है कि आपका बॉन्ड फॉर्मेशन हो रहा है वो कैसे हो रहा है, यानी ओवरलैपिंग से हुआ भी, जैसे मैंने पीछे आपको बताया कि वैलेंस बॉन्ड थ्योरी ने सारी चीजें बताई। उसके बाद वीएसईपीआर थ्योरी भी आई, लेकिन वीबीटी आपका क्या बता रहा था कि कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्मेशन किस तरीके से हो रहा है, लेकिन वो ज्योमेट्री नहीं बता पाया था। और ज्योमेट्री बताने के साथ साथ वीएसईपीआर क्या हुआ, मैग्नेटिक फील्ड नहीं बता पाया, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज कि वो किस तरीके से बिहेव करेगा मैग्नेटिक फील्ड में, और आपका बॉन्ड ऑर्डर नहीं डिफाइन कर पाया, इसलिए वीएसईपीआर थ्योरी के बाद आपकी एमओटी थ्योरी आई थी। अब इस एमओटी ने आपको ये बताया कि आपकी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स जितनी हैं वो कैसे बिहेव करेंगी, आपकी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स और एंटी बॉन्डिंग। अब आप ये देखेंगे कि आपका बॉन्डिंग ऑर्बिटल जो बनी वो टू इलेक्ट्रॉन से बनी, यानी आपका वन इलेक्ट्रॉन इसका और वन इलेक्ट्रॉन इस एटम का, इन दोनों ने ओवरलैप करके क्या बना ली, बॉन्डिंग ऑर्बिटल, और बाकी के दो एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स। अब इसी तरीके से टू एस में बना लेंगे कि एक इलेक्ट्रॉन इधर से और एक इलेक्ट्रॉन इधर से। अब सेम रिमेनिंग आपका कहाँ चला जाएगा, एंटी बॉन्डिंग में। अब आपके लिए इंपॉर्टेंट ये है कि आप पी में इलेक्ट्रॉन्स को फिल किस तरीके से करोगे, यानी आपके पास टोटल थ्री इलेक्ट्रॉन्स इधर और थ्री इलेक्ट्रॉन्स उधर, यानी टोटल सिक्स। अब आपको ये चीज भी पता है कि आपका जब भी बॉन्ड बना है तो ऑब्वियसली ओवरलैप करके बनाए, तो यानी हमेशा पेयरिंग करके।
तो आपके टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन्स यहाँ तक चले गए, यानी आपका टू पी एक्स में इधर वाला एटम का टू पी एक्स, इसका एक इलेक्ट्रॉन, और इधर वाले एक टू पी एक्स का एक इलेक्ट्रॉन, इन्होंने दोनों ने क्या किया, पाई बॉन्ड बनाया ओवरलैप करके। इसी तरीके से वाई में और जेड में आपका क्या बना, सिग्मा बॉन्ड। अब इस डायग्राम से आपको क्या चीज बतानी है, इस डायग्राम से ही आपको इसका बॉन्ड ऑर्डर और इसकी मैग्नेटिक बिहेवियर बताना है। अब मैग्नेटिक बिहेवियर बताने से पहले आपको इसका क्या लिखना है, एमओ कॉन्फ़िगरेशन। अब ये कॉन्फ़िगरेशन, अब आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसका पता है कि आपने किस तरीके से लिखा है, one S two, two S two और टू पी थ्री। अब एमओ कॉन्फ़िगरेशन में आपको एक चीज हमेशा याद रखनी है कि आपको क्या लिखनी है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल इनकी कॉन्फ़िगरेशन, यानी जो ये आपकी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स यहाँ पे बनी है डायग्राम में, और ये कैसे बनी है, इंक्रीजिंग एनर्जी लेवल पे। अगर हम ये बात करें कि हमारा सिग्मा वन एस सबसे नीचे है, तो इसका मतलब हम ये कह रहे हैं कि सिग्मा वन एस की जो एनर्जी है वो सबसे ज्यादा कम है एज कंपेयर टू बाकी की हमारी जितनी भी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स यहाँ पे बनी हैं। अब आपको एक चीज और याद रखनी है केमिस्ट्री में कि जब भी आप एनर्जी की बात करेंगे तब आप क्या बोलेंगे कि जिसकी एनर्जी सबसे ज्यादा है वो सबसे कम स्टेबल है। और हम यहाँ क्या कह रहे हैं कि सिग्मा वन एस की एनर्जी सबसे कम है, तो इसका मतलब क्या है कि ये सबसे ज्यादा स्टेबल है, और किसमें, अपनी ग्राउंड स्टेट में। तो आपको इसके लिए मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल कॉन्फ़िगरेशन लिखने के लिए स्टेप बाय स्टेप ही चलना है, यानी नीचे से ऊपर की तरफ। तो आप कैसे शुरुआत करेंगे, सिग्मा वन एस, और आप क्या लिख रहे हैं, कॉन्फ़िगरेशन लिख रहे हैं। तो कॉन्फ़िगरेशन लिख रहे हैं तो उसमें आपको नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हमेशा मेंशन करना होगा। अब इसके बाद आपने क्या बोला कि सिग्मा के बाद आपका क्या आ रहा है, सिग्मा स्टार, यानी इसकी anti bonding, sigma star one S two. अब इसके बाद आपका क्या आएगा, आपने क्या बात करी, सिग्मा टू एस। और मैं ये इंक्रीजिंग ऑर्डर इसलिए लगा रही हूँ क्योंकि मैं इसको in terms of energy level लिख रही हूँ, यानी ये जो मैंने डायग्राम ड्रॉ किया ये आपका क्या है, इंक्रीजिंग एनर्जी। अब इसके बाद आपका क्या आएगा, टू एस। टू एस में सबसे पहले क्या आएगा, इसका सिग्मा बॉन्ड। अब इसके बाद आपका क्या आएगा, इसका एंटी बॉन्डिंग, यानी सिग्मा स्टार टू एस टू। अब आपको एक चीज मैंने पहले ही बताई है कि आपके दोनों दोनों पाई बॉन्ड जहां पे बन रहे हैं, यानी पाई बॉन्ड आपका कहां बन रहा है, टू पी एक्स और टू पी वाई में। अब इन दोनों की एनर्जी आपकी क्या रहने वाली है, सेम रहने वाली है। अब इन दोनों की एनर्जी सेम रहेगी तो इसको आप कैसे डिनोट करेंगे कि आपने क्या लिखा, पाई टू पी एक्स, और इसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू। अब ये आपके क्या रहेंगे, सेम रहेंगे, किसके इक्वल, यानी टू पी वाई। अब इसमें भी आपके पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू। यानी ये जो इक्वल्स टू का साइन है ये आपको ये बता रहा है कि इन दोनों की एनर्जी सेम है as compare to pi bond. अब आप क्या करेंगे, इसमें फिर से डिफरेंस डिनोट करेंगे कि आपका क्या आ रहा है, सिग्मा टू पी जेड। अब इसमें भी आपके कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो आपको एक चीज हमेशा याद रखनी है कि आपको वहीं तक इसको मेंशन करना है जहां तक आपके इलेक्ट्रॉन्स फिल हैं, यानी इसमें यहाँ तक आपके इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये ऊपर की आपकी ऑर्बिटल्स ब्लैंक हैं तो आप इसको मेंशन नहीं करेंगे, सिर्फ आपको कहाँ तक मेंशन करनी है, जहां तक आपके इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं। अब ये कॉन्फ़िगरेशन लिखने के बाद आपको इसमें हमेशा इसका बॉन्ड ऑर्डर कैलकुलेट करना है, यानी बॉन्ड ऑर्डर। अब बॉन्ड ऑर्डर आप किस तरीके से कैलकुलेट करेंगे, इसके लिए आपके पास एक फॉर्मूला है one upon two N B minus N A. अब ये चीज आपको फॉर्मूले से ये पता करना है कि एन बी आपका यहाँ पे क्या है, एन बी है आपका नंबर ऑफ बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स, यानी जितने भी आपके सिग्मा और पाई के जो बॉन्ड्स हैं जो आपके मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में हैं, जिन पे स्टार नहीं लगा, यानी वो आपके क्या हैं, बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स हैं। तो आप उसको क्या कैलकुलेट करोगे, कैसे, यानी आपका वन एस में आपका सिग्मा, फिर आपका टू एस में सिग्मा, फिर आपके यहाँ पे पाई, ये दोनों आपके कैसे हैं, बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स। तो आप इन दोनों को भी कैलकुलेट कर लोगे, तो यानी two four six eight plus two ten electrons. अब इसके बाद आपका क्या आ जाएगा, एन ए, यानी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो कि आपके एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स में है। अब आपके एंटी बॉन्डिंग कहाँ पे है, जहां पे आपका सिग्मा स्टार और पाई स्टार है। अगर हम ये कैलकुलेट करें तो टू फोर, अब ऊपर का ये क्या है, ब्लैंक है, तो यानी यहाँ पे हमारे कितने इलेक्ट्रॉन्स आ गए, फोर इलेक्ट्रॉन्स, तो ये आपका क्या आ गया, थ्री। अब आपको बॉन्ड ऑर्डर से क्या पता चल रहा है, यानी आपने बॉन्ड ऑर्डर थ्री कैलकुलेट किया, तो अब आपने एक चीज देखी होगी कि आप जब भी लिख रहे हो कि एन दूसरे एन को डिनोट कर रहे हो तो उसमें आप क्या लगाते हो, हमेशा ट्रिपल बॉन्ड बनाते हो। तो यानी हमें ये पता चल रहा है कि हमारा एन जब भी मॉलिक्यूल बना रहा है, यानी एन टू जब भी आप डिनोट करोगे तो यानी इसका मतलब ये है कि एन ट्रिपल बॉन्ड आप मेंशन करोगे, यानी एक एन दूसरे एन के साथ हमेशा ट्रिपल बॉन्ड ही बनाएगा। अब आपको क्या बताना है कि इसका मैग्नेटिक बिहेवियर कैसा होगा। अब मैग्नेटिक बिहेवियर बताने के लिए आपको क्या पता होना चाहिए, पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, और अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स। अब अगर हम अपने डायग्राम में देखें कि हमारे पास यहाँ तक लास्ट तक, ये जो लास्ट हमारी बॉन्डिंग ऑर्बिटल है किसकी, पी की, जिसमें हमारा क्या बन रहा है, सिग्मा बॉन्ड बन रहा है, तो वहां तक हमारे इलेक्ट्रॉन्स फिल है और उसमें दोनों इलेक्ट्रॉन्स पेयर्ड हैं। जैसे हमारा सॉक्स का पेयर होता है, उसी तरीके से हमारा क्या है यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का पेयर है, यानी एक पॉजिटिव स्पिन और एक नेगेटिव स्पिन। तो इस तरीके से आप क्या कर रहे हो, ये बता रहे हो कि आपके पास क्या है, पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब जैसे ही आपका पेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा तो आप उसका मैग्नेटिक बिहेवियर कैसा बताओगे, डायामैग्नेटिक। अब अगर यहाँ पे इस डायग्राम में हम ये देखें कि हमारे पास यहाँ पे सिर्फ एक सिंगल इलेक्ट्रॉन होता तो आप इसको क्या बोलते हैं कि ये आपके पास क्या है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स। अब ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते तब आप इसको क्या बोलते हैं, पैरामैग्नेटिक इन बिहेवियर। तब आप इसको बोलते हैं पैरामैग्नेटिक इन बिहेवियर। अब अगर आपसे कोई पूछे कि N2 क्या है, पैरामैग्नेटिक और डायामैग्नेटिक, तो आप क्या बोलोगे कि इसमें सारे इलेक्ट्रॉन्स पेयर्ड हैं, तो ये आपका क्या होगा, डायामैग्नेटिक इन नेचर। तो आप क्या बोलोगे इसको, डायामैग्नेटिक। अब इसी तरीके से हम एक एमओ डायग्राम बना लेते हैं O2 का। अब O2 का डायग्राम बनाने के लिए हमें क्या चाहिए, फिर से वही एटॉमिक ऑर्बिटल्स चाहिए, और उन एटॉमिक ऑर्बिटल से हम क्या करेंगे, कंबाइन करके अपना O2 का मॉलिक्यूल बना लेंगे। और वो मॉलिक्यूल बनेगा कैसे, जब हम उसकी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स बना लेंगे दोनों एटॉमिक ऑर्बिटल्स की ओवरलैपिंग करा के। अब आपको इसके लिए सबसे पहले क्या पता होना चाहिए, O की कॉन्फ़िगरेशन पता होनी चाहिए, यानी one s two, two s two, two p four. अब ये पता होने के बाद आप क्या करेंगे, सेम एज इट इज जैसे हम पहले कर रहे थे, यानी वन एस ऑर्बिटल, यानी दोनों की ये क्या है, एटॉमिक ऑर्बिटल्स, यानी हम इसको लिख दें atomic orbital of first oxygen O, और ये भी क्या हो जाएगा, एटॉमिक ऑर्बिटल, ये ओ एटम। अब इससे आपको क्या पता चला कि आपको क्या करना है, एटॉमिक ऑर्बिटल से मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनानी है। और जैसे ही एटॉमिक ऑर्बिटल से और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाओगे तो आपको ये पता है कि आपका एस में हमेशा कैसा बॉन्ड बन रहा है, सिग्मा बॉन्ड बन रहा है। तो ये आपकी बॉन्डिंग ऑर्बिटल, तो इसको क्या लिखेंगे, सिग्मा वन एस। अब आपको एंटी बॉन्डिंग बनाना है, तो एंटी बॉन्डिंग के लिए आप क्या करेंगे, सिग्मा स्टार one s. As it is आप क्या करेंगे, कॉन्फ़िगरेशन में आपके पास क्या है, टू एस, तो आप क्या करेंगे, टू एस की क्या करेंगे, फिर से वही एटॉमिक ऑर्बिटल और दोनों की एटॉमिक ऑर्बिटल को कंबाइन करके क्या बनाएँगे, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल नीचे वाली कैसी है आपकी, बॉन्डिंग, तो यानी टू एस की बात कर रहे हो तो यहाँ पे भी क्या बनेगा, सिग्मा टू एस, और यहाँ पे क्या बना, sigma star two s. Same as it is. अब आपको क्या करना है, पी में बनानी है, यानी पी में आपको ये भी पता है कि पी में two p x, two p y और टू पी जेड, ये हो गया आपका टू पी। अब आपको क्या करना है, इस एटम के लिए टू पी लेना है, टू पी वाई और टू पी जेड। अब ये चीज आपको मैंने बताई जैसे नाइट्रोजन के लिए कि एन टू जहाँ तक आपका आ रहा है, यानी एन टू में आपके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए, सेवन, और दोनों के लिए कितने आ गए, seven plus seven equals to fourteen. अब फोर्टीन तक आपने क्या पैटर्न बनाया, two one two one, two one two one आपको बनाना है सिर्फ जब आपके इलेक्ट्रॉन्स कहाँ तक होंगे, सिर्फ फोर्टीन या फोर्टीन के कम। अब आपको ये बनाना है जब इलेक्ट्रॉन्स फोर्टीन होंगे। अब आपके इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे कितने हो रहे हैं, ऑक्सीजन में आपके पास एक के पास एट इलेक्ट्रॉन्स हैं और दोनों के पास कितने होंगे, यानी मॉलिक्यूल की बात हो रही है तो एट प्लस एट सिक्सटीन हो गए, तो उसके लिए यानी फोर्टीन से ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स हो गए, तब आप कौन सा पैटर्न फॉलो करोगे, वन टू टू वन। ये आपका क्या जाएगा जब आपके इलेक्ट्रॉन्स ग्रेटर देन फोर्टीन होंगे। अब ये चीज आपको याद रखनी है कि आपने पैटर्न फॉलो करना है वन टू टू वन, तो वन टू टू वन के लिए यानी वन आपका कहाँ बनेगा, जब आपका सिग्मा बॉन्ड बन रहा है। सिग्मा कहाँ बनेगा, सिग्मा टू पी जेड में बनाना है आपको हमेशा। अब इसी तरीके से आपका टू यानी आपके दोनों पाई बॉन्ड, और पाई कहाँ बन रहे हैं, टू पी एक्स में और टू पी वाई में। ये चीज सबको क्लियर हो जानी चाहिए कि आपको हमेशा जहाँ पे भी आप वन सिंबलाइज कर रहे हो तो यानी वो आपका सिग्मा बॉन्ड है, और टू जहाँ पे आप सिंबलाइज कर रहे हो यानी इसका मतलब है कि वो आपके दोनों पाई बॉन्ड है। और ये चीज आप हमेशा याद रख लें कि आपको सिग्मा कहाँ बनाना है, टू पी जेड में। अब इसी तरीके से आप क्या करेंगे, इसकी एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल बना लेंगे। अब एंटी बॉन्डिंग में नीचे क्या है आपका टू, यानी इसका मतलब क्या हो गया आपका pi star two p x pi star two p y. अब इसी तरीके से आपका वन यानी सिग्मा स्टार टू पी जेड।
अब इसके बाद आपको क्या करना है, जब आपको ये पता चल गया कि आपने एटॉमिक ऑर्बिटल्स को स्प्लिट करके मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स बना ली हैं अपनी वन एस की, टू एस की और टू पी की। इसके बाद जैसे हमने नाइट्रोजन में इलेक्ट्रॉन्स फिल करने शुरू करे, इसी तरीके से आप क्या करेंगे, ऑक्सीजन में भी कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से इलेक्ट्रॉन्स लिखना शुरू करेंगे। अब आपको पता है कॉन्फ़िगरेशन से कि वन एस में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब इसी तरीके से आपका क्या है, इस एटम के पास भी टू इलेक्ट्रॉन्स हैं, यहाँ पे इसके पास भी टू। अब यहाँ पे पी में हमारे पास फोर इलेक्ट्रॉन है। अब फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं तो हम क्या करेंगे, पहले सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन फिल करेंगे। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, पेयरिंग को स्टार्ट करेंगे, यानी फोर्थ इलेक्ट्रॉन आपका यहाँ पे। इसी तरीके से आप इस एटम के लिए, यानी आपने पहले सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन फिल किए, उसके बाद आपने क्या किया, पेयरिंग करना स्टार्ट किया। अब इसके बाद आपको क्या करना है, एटॉमिक ऑर्बिटल से इलेक्ट्रॉन्स फिल करने हैं अपने मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में। अब आपकी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल पहले कौन सी बनी, सिग्मा वन एस। तो ये कैसे बनी, इधर वाले वन एस से एक इलेक्ट्रॉन और इधर वाले यहाँ पे ये क्या हो गया, सिग्मा बॉन्ड बन गया। अब ऊपर क्या बनेगा, एंटी बॉन्डिंग, तो यानी यहाँ पे भी आपका क्या आ जाएगा, दो इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि टोटल इधर टू इलेक्ट्रॉन्स और इधर टोटल फोर, तो यानी दो आपके बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट कर गए और दो आपके एंटी बॉन्डिंग में। सेम एज इट इज इसके लिए आ जाएगा कि आपके पास टोटल कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं, और टोटल फोर आपका दो आपके बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करेंगे और दो आपके एंटी बॉन्डिंग में। ये चीज आप हमेशा याद रखना, बॉन्ड फॉर्मेशन में आपके बॉन्डिंग ऑर्बिटल में जितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं हमेशा वही पार्टिसिपेट करते हैं। अब आपको क्या करना है, ये चीज याद रखनी है कि पी में आपके कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, फोर इसके पास और फोर इसके पास, तो यानी टोटल एट इलेक्ट्रॉन्स। अब आपको ये पता है कि सिग्मा बॉन्ड बना तो यानी दो इलेक्ट्रॉन्स के साथ, इसी तरीके से यहाँ पे पाई बना दो इलेक्ट्रॉन्स के साथ, और ये आपके टोटल यहाँ तक सिक्स इलेक्ट्रॉन्स फिल हो गए। अब आपके लिए ये एक इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको हमेशा याद रखनी है कि जब भी आप एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन्स फिल करेंगे तो आपको क्या करना है, पहले एक सिंगल इलेक्ट्रॉन फिर एक सिंगल इलेक्ट्रॉन, यानी जैसे आप यहाँ पे बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन कैसे फिल कर रहे हैं, पेयरिंग करके, यहाँ पे आपको पेयरिंग नहीं करनी है। हमेशा आपको क्या याद रखना है कि आपको सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन फिल करना है। अब ये आपका मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम कंप्लीट है। अब इसके बाद मैंने आपको यही बताया जैसे एन टू में कि आपको इसके लिए क्या लिखनी है, एमओ कॉन्फ़िगरेशन लिखनी है।
अब वो एमओ कॉन्फ़िगरेशन आप किस तरीके से लिखोगे, स्टेप बाय स्टेप, यानी जैसे आपने नीचे से एमओ डायग्राम बनाना शुरू किया है उसी तरीके से आप इसको लिखना शुरू करोगे इंक्रीजिंग एनर्जी के लेवल के हिसाब से। तो यानी सबसे पहले आपका क्या है, सिग्मा वन एस, और इसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं आपके, टू इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब सेम एज इट इज आप क्या लिखोगे कि इसकी एनर्जी कम है और इसकी एनर्जी ज्यादा है, तो अब आप इसका क्या लिखोगे, एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल। इसमें भी आपके पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब आपने ये देखा कि इन दोनों के बाद आपका क्या है, सिग्मा टू एस, तो यानी सिग्मा टू एस, इसके पास भी कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब आपका क्या आ गया, sigma star two S two, यानी इसका बॉन्डिंग फिर इसका एंटी बॉन्डिंग। अब आप क्या करेंगे, इसके बाद आप कहाँ जंप करेंगे, इसके सिग्मा टू पी जेड, यहाँ पे भी आपके कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब इसके बाद मैंने आपको जैसे लास्ट टाइम बताया कि आपके जितने भी पाई बॉन्ड्स बने हैं आपके टू पी एक्स और टू पी वाई में दो पाई बॉन्ड बने हैं, इन दोनों की एनर्जी आपकी कैसी होगी, सेम होगी, लेकिन इन दोनों के बीच में तो आपको डिफरेंस दिखाना पड़ेगा कि सिग्मा और पाई में तो डिफरेंस है लेकिन पाई बॉन्ड दोनों सेम है, यानी पाई टू पी एक्स, इसमें भी आपके दो इलेक्ट्रॉन्स, इसकी एनर्जी सेम है पाई टू पी वाई के, इसमें भी आपके टू इलेक्ट्रॉन्स। अब आपको ये बताना है कि यहाँ पे आपके सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन्स हैं, यानी दोनों में आपके वन वन इलेक्ट्रॉन है। जैसे अब आप यहाँ पे टू डी नोट कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे क्या बताना है कि एंटी बॉन्डिंग में आपका क्या है, pi star two P X one is equals to pi star two P Y one, यानी इसका मतलब ये हुआ कि आप कॉन्फ़िगरेशन में उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मेंशन करेंगे जितने आपने ऑर्बिटल में फिल किए हैं। अब ये आपने कैसे फिल किया कि जैसे जैसे आपकी एनर्जी इंक्रीज कर रही है, जैसे हमने पिछले डायग्राम में भी बनाया कि हम ये बता रहे हैं कि हमारा यहाँ पे एनर्जी क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। अब आपको एक चीज और कैलकुलेट करनी है इसमें, जैसे हमने लास्ट टाइम किया कि आपको यहाँ पे बताना है इसका बॉन्ड ऑर्डर। अब बॉन्ड ऑर्डर कैसे कैलकुलेट करेंगे, वही फॉर्मूला लगाएंगे जैसे हमने लास्ट टाइम लगाया, one upon two N B minus N A. अब आप एन बी यानी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स कैलकुलेट कर लेंगे, यानी जहां पे आपके सिग्मा और पाई बॉन्ड्स बने हैं वो आपके चाहे वन एस में है, टू एस में है या टू पी में है, सारे इलेक्ट्रॉन्स कैलकुलेट कर लेंगे काउंट करके। तो आप क्या करोगे, two four six eight plus two ten. अब आपके क्या आ जाएंगे, एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स, तो वो आपके कहाँ होंगे, सिग्मा स्टार और पाई स्टार में। अब आपके सिग्मा स्टार कहाँ पे है, यहाँ और यहाँ। फिर आपके ऊपर क्या है, पाई बॉन्ड्स और सिग्मा बॉन्ड्स, तो उसमें आपको सिर्फ कैसे कैलकुलेट करने हैं, जहां पे आपका स्टार प्रेजेंट है, तो यानी two four five plus one six.
यानी four upon two equals to two. यानी आपने बॉन्ड ऑर्डर कैलकुलेट किया ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के लिए, यानी O2 के लिए टू। इसका मतलब ये हुआ कि जब भी आपका O दूसरे ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करेगा और मॉलिक्यूल बनाएगा तो उसमें हमेशा डबल बॉन्ड प्रेजेंट होगा। अब आपको क्या बताना है कि इसका मैग्नेटिक बिहेवियर कैसा होगा। अब आप ये चीज देख रहे हैं कि हमारे N2 के डायग्राम में हमारे इलेक्ट्रॉन सिर्फ यहाँ तक प्रेजेंट थे, क्योंकि हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स कितने प्रेजेंट थे, 14 इलेक्ट्रॉन्स थे। अब हमारे पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हो गए हैं, 16 हो गए हैं। किसके केस में, ऑक्सीजन के केस में। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स। अब जब भी आपके अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे तब आप उसको क्या बोलेंगे, पैरामैग्नेटिक इन बिहेवियर। ये क्या हो गया आपका, पैरामैग्नेटिक, जबकि N2 आपका क्या था, डायमैग्नेटिक। अब एग्जाम में आपसे वो कंपैरिजन भी पूछ सकता है कि explain why N2 is diamagnetic in nature और O2 is paramagnetic in nature. तो वहां पे आपको क्या एक्सप्लेन करना है कि आप डायग्राम बनाएंगे और डायग्राम बना के एक में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन शो करेंगे और एक में पेयर्ड इलेक्ट्रॉन शो करेंगे, जैसे हमने N2 में किया। अब आपके पास आता है molecular orbital diagram of CO, यानी अब आपको बनाना है CO, यानी CO के लिए आपको क्या चाहिए होगा, कार्बन एटम और ऑक्सीजन एटम। अब हम इसमें एक चीज डिफाइन करेंगे कि आपको यहाँ पे एनर्जी लेवल में गैप शो करना है, यानी आपने क्या किया कि एक को आपने थोड़ा ऊपर बनाया और एक को थोड़ा नीचे की तरफ, यानी आपने ये कहा कि कार्बन के जितने भी ऑर्बिटल्स हैं उनकी एनर्जी थोड़ी ज्यादा है और ऑक्सीजन की एनर्जी थोड़ी कम। अब पहले हम क्या करते हैं, कॉन्फ़िगरेशन लिख लेते हैं, one S two, two S two, two P two. अब इसके बाद आप क्या करेंगे, ऑक्सीजन की कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे, तभी तो हमें पता चलेगा कि हमारे पास कितना एटॉमिक नंबर है और कितना हमारे पास उसमें इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है, जिससे आप क्या कर रहे हो, मॉलिक्यूल को ड्रॉ कर रहे हो। One S two, two S two, two P four. अब आपके पास क्या आ जाएगा कि आपको कितने इलेक्ट्रॉन्स आपके पास हैं और उस हिसाब से आप क्या करेंगे, इसको बनाते हुए चलेंगे। अब आपने क्या लिया, वन एस, इसी तरीके से आपने ऑक्सीजन का वन एस लिया, तो यहाँ पे मैं लिख सकती हूँ कार्बन एटम और यहाँ पे मैं क्या लिख सकती हूँ, ऑक्सीजन एटम, क्योंकि ये इनकी क्या है, एटॉमिक ऑर्बिटल्स, यानी इनको आप मेंशन कर दो, ये क्या है, एटॉमिक ऑर्बिटल, और ये आपकी ऑक्सीजन की एटॉमिक ऑर्बिटल। अब आप बीच में क्या ड्रॉ कर रहे हो, सीओ की मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, यानी एमओ। अब ये आपको मैंने बता दिया कि आपकी एटॉमिक ऑर्बिटल्स कंबाइन होके क्या बना रही हैं, बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स और एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स।
अब वन एस की बॉन्डिंग ऑर्बिटल कैसी बनी, सिग्मा बॉन्ड बना के, और ये कैसी बनी, सिग्मा स्टार बॉन्ड बना के। अब तक आप हमेशा क्या कर रहे थे कि आप अपना टू एस को बना रहे थे इसके ऊपर, क्योंकि आपने जैसे कॉन्फ़िगरेशन लिखी उसी हिसाब से आपने क्या करना शुरू किया, डायग्राम को ड्रॉ करना शुरू किया। अब इसमें आपको एक छोटे से चेंजेस हैं वो जो आपको याद रखने हैं। ये मैं पहले एक बार एज इट इज बना लेती हूँ, जैसे हम हर बार बनाते हुए आए अपने डायग्राम को। इसमें जो भी चेंजेस होंगे वो मैं आपको सबसे लास्ट में मेंशन करूंगी। अब आपने क्या किया, इसको पी को ड्रॉ कर लिया। अब पी में एज इट इज आपका क्या है, टू पी, तो यानी two p x, two p y, two p z. अब इसी तरीके से यहाँ पे आपका क्या है, two p x, two p y और टू पी जेड। अब आपके पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, यानी आपके पास क्या है, आपका कार्बन एटम और ऑक्सीजन एटम। अगर आप ये चीज देखें कि आपके पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए, कि आपके पास सिक्स इधर और ऑक्सीजन में एट, तो सिक्स प्लस एट कितने हो गए, फोर्टीन। तो इक्वल्स टू फोर्टीन अगर होता है तो हम कौन सा पैटर्न फॉलो करते हैं, जो हम एन टू में कर रहे हैं, यानी टू वन टू वन। हम कौन सा पैटर्न फॉलो करेंगे सीओ में, एन टू वाला, यानी टू से स्टार्ट करेंगे और वन पे खत्म करेंगे, और हमारा पैटर्न क्या आ जाएगा इस तरीके से, टू वन टू वन। अब आपने टू वन लेना है तो यानी नीचे आपकी दो बॉन्डिंग ऑर्बिटल, यानी टू से आपने स्टार्ट किया तो यानी आपका pi two p x, pi two p y, इसी तरीके से आपका क्या हो गया, सिग्मा टू पी जेड। अब आपका क्या आ जाएंगे ऊपर, टू यानी पाई टू पी एक्स, यानी ये पाई स्टार हो जाएगा क्योंकि आपकी क्या है, एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स, और नीचे आपकी क्या है, बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स, तो यानी ये आपका क्या आ गया, सिग्मा स्टार टू पी जेड। ये चीज सबको क्लियर हो जानी चाहिए कि आपने पी को कैसे स्प्लिट किया, यानी जो आपके पाई बॉन्ड्स हैं वो आपके अलग एनर्जी पे हैं और सिग्मा आपके अलग एनर्जी पे हैं। अब वो ये याद करने की ट्रिक मैंने आपको बता दी कि जैसे ही आपको ये पता चला कि आपके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फोर्टीन है या फोर्टीन से कम है, तब आप कौन सी ट्रिक लगाओगे, टू वन टू वन, यानी टू का मतलब आपके दोनों पाई बॉन्ड्स, इसका मतलब यानी आपके सिग्मा। और ये चीज हमेशा याद रखना कि सिग्मा आप कहाँ बना रहे हो, टू पी जेड में, यानी यहाँ क्या बना रहे हो, सिग्मा बॉन्ड बना रहे हो, और यहाँ आपके क्या आ रहे हैं, पाई बॉन्ड्स आ रहे हैं। अब एक चीज और कि आपने ये तो डायग्राम बना लिया, अब यहाँ पे आपको एक एक्सेप्शन याद रखनी है कि ये आपका था सिग्मा टू एस और ये सिग्मा स्टार टू एस। अब आपको एक चीज हमेशा याद रखनी है कि जब भी आप सीओ का डायग्राम बनाएं तो सीओ में आपका टू एस का एंटी बॉन्डिंग यहाँ नहीं बनेगा, यानी ये आपका बनेगा ये आपका बनेगा इधर, यानी इन दोनों के मिडल में, यानी इसकी एनर्जी इतनी ज़्यादा है कि ये कहाँ एम्बेडेड होगा, यानी पी के बीच में। यानी आप क्या बोल रहे हो कि पी के ये दोनों आपके बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स और ये आपके एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स, तो ये आपका यहाँ लाई करेगा, यानी इन दोनों के मिडल में। तो ये चीज़ आपको इस तरीके से ड्रॉ करनी है और सेम एज इट इज आप क्या करेंगे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फिल करते हुए चलेंगे, जो आपको कॉन्फ़िगरेशन से पता है कि आपके कार्बन के पी में कितने हैं, टू इलेक्ट्रॉन्स, तो यानी सिंगल सिंगल। अब इसी तरीके से आप क्या करेंगे, ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन्स फिल करेंगे, यानी टू इलेक्ट्रॉन्स एस के पास, ये यहाँ पे टू एस। अब इसी तरीके से पी में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब फोर में आपने क्या करा, पहले सिंगल इलेक्ट्रॉन्स फिल किए, उसके बाद आपने क्या किया, उसके पेयरिंग स्टार्ट कर दी। अब आपने पेयरिंग स्टार्ट कर दी, इलेक्ट्रॉन्स फिल कर ली। अब इसके बाद आपने क्या किया, अपने मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स जो आपने बनाई है, बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स और एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स, उसमें इलेक्ट्रॉन्स फिल करने हैं। अब आपको मैंने जैसे लास्ट टाइम बताया कि एक एक इलेक्ट्रॉन्स आपका इधर, बाकी के आपके एंटी बॉन्डिंग में चले गए। इसी तरीके से आपको टू एस में बनाना है कि आपके दो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ और ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स आपके यहाँ। अब आपको क्या करना है कि आपको पी में इलेक्ट्रॉन्स फिल करने हैं। अब पी में आपके पास टोटल कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू इधर और फोर, फोर इधर, यानी टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन्स। तो यानी पाई बॉन्ड में आपके दो इलेक्ट्रॉन इधर चले गए, एक्स एक्स ओवरलैप करके दोनों इधर आ गए एक एक इलेक्ट्रॉन्स। इसी तरीके से जब आपका वाई बना तो यानी दोनों के वाई से एक एक इलेक्ट्रॉन इधर आ गए, और इसी तरीके से आपके जेड में। अब ये आपका क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन टोटल कंप्लीट फिल हो गए। अगर आप ये काउंट करना चाहें कि आपके टोटल इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, तो टोटल इलेक्ट्रॉन्स आपके कितने होंगे, जितने आपने कार्बन और ऑक्सीजन के लिए, यानी फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स। अब आपको क्या लिखना है, हर बार की तरह जैसे हमने पहले लिखा एमओ कॉन्फ़िगरेशन। अब आप एक चीज इसमें ध्यान रखेंगे, जैसे हम पहले करते हुए आए हैं कि हमने जैसे डायग्राम को ड्रॉ किया है वैसे ही हम क्या करेंगे, उसको लिखते हुए जाएंगे, किसमें, हमारी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल कॉन्फ़िगरेशन में। तो यानी हमने पहले क्या लिया, सिग्मा वन एस, इसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू। अब आपने क्या किया, सिग्मा स्टार को मेंशन किया, यानी वन एस की एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल, इसमें भी आपके पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू इलेक्ट्रॉन्स हैं। इसके बाद टू एस, यानी टू एस का पहले आपके पास क्या आ जाएगा, सिग्मा बॉन्ड टू एस, इसके बाद क्या आ जाएगा, सिग्मा। अब आपको ये चीज याद रखनी है, जैसे हम हर बार क्या कर रहे थे, एस को लिख रहे थे इसके बाद, तो यानी अब आपको इसको नहीं लिखना है, यानी वही चीज लिखेंगे जो आपकी जैसे ये डायग्राम में इस तरफ इंक्रीजिंग एनर्जी में आ रहा है।
तो यानी अब हम क्या लिखेंगे, एस को नहीं लिखेंगे, पहले ये लिखेंगे। तो यानी ये हमारा क्या है, पाई टू पी एक्स, और इसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं हमारे पास, इसमें हमारे पास टू इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब इसी तरीके से इसकी एनर्जी सेम है, जैसे हम हर बार पहले भी बताया है कि दोनों में पाई बॉन्ड बन रहा है तो पाई बॉन्ड की एनर्जी सेम है, तो आपने इस तरीके से इसको वाई में मेंशन कर दिया कि वाई में भी आपके पास टू इलेक्ट्रॉन्स है। अब इसके बाद आपके पास क्या आया, इसका सिग्मा बॉन्ड, यानी सिग्मा टू पी जेड। इसमें आपके पास कितने इलेक्ट्रॉन्स, टू इलेक्ट्रॉन्स। वो आपको डायग्राम से देख के सारी चीजें क्लियर हो रही हैं। अब इसके बाद आप क्या लिखोगे, सिग्मा स्टार टू एस टू, यानी आप इसको सबसे लास्ट में ही लिखेंगे। यानी जैसे आपने डायग्राम ड्रॉ किया है, जैसे आपने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फिल किए हैं, उसी सीक्वेंस में आपको लिखना है। और ये साइन आपको बता रहा है कि सिग्मा वन एस की एनर्जी कम है, और जैसे जैसे हम आगे की तरफ जा रहे हैं, यानी डायग्राम में ऊपर की तरफ, वैसे वैसे हमारी एनर्जी ऑर्बिटल में इंक्रीज हो रही है। अब इसके बाद आप क्या कैलकुलेट करोगे, बॉन्ड ऑर्डर। तो बॉन्ड ऑर्डर का फॉर्मूला हमारा सेम रहने वाला है, यानी one upon two N B minus N A. अब आप क्या करेंगे, जैसे हमने लास्ट टाइम किया, हम ऐसे ही क्या, क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन्स को काउंट कर लेंगे और अपने फॉर्मूले में वैल्यूज पुट कर देंगे। अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स, बॉन्डिंग यानी two four six eight plus two ten. अब आपका क्या आ जाएगा, एंटी बॉन्डिंग, यानी एंटी बॉन्डिंग आपकी ये और ऊपर वाली, तो यानी यहाँ पे आपका क्या आ गया, थ्री। यानी जैसे आपका एन टू का आया, इसी तरीके से आपका सी ओ का भी क्या आ गया है, बॉन्ड ऑर्डर थ्री आ गया है। अब आपको क्या बताना है कि इसका मैग्नेटिक बिहेवियर किस तरीके का है। अब आपको ये यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स जो आपने फिल किए हैं पूरे एमओ में, यानी आपने मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में, उसमें आपको लास्ट तक क्या पता चल रहा है कि आपके सारे इलेक्ट्रॉन्स पेयर्ड हैं, यानी यहाँ पे आपके दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, यानी पेयरिंग में है अपने, तो पेयरिंग वाला क्या हो जाएगा, डायमैग्नेटिक इन बिहेवियर। आप इसकी एक ट्रिक याद कर सकते हो कि जैसे आपके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स और पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो इसको आप क्या बोलोगे, यानी आपने ये बोला कि आपके जब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं तब आप उसको क्या बोल रहे हो, पैरामैग्नेटिक, और जब भी आपके पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं तब आप उसको क्या बोल रहे हो, डायमैग्नेटिक। आप इसको याद कर सकते हो यूपी और पीडी से, यानी यू मतलब आपका अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, पी आपका पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, और ये हो गया आपके पैरामैग्नेटिक और डायमैग्नेटिक। ये आपके लिए थोड़ा सा कंफ्यूजन दूर करेगा कि आपको कैसे याद रखना है कि आपका डायमैग्नेटिक है या पैरामैग्नेटिक है। यानी आप इस ट्रिक से, यूपीपीडी वाली ट्रिक से आप बता सकते हैं कि आपके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पेयर्ड हैं तो क्या बिहेवियर होगा और अनपेयर्ड हैं तो क्या बिहेवियर होगा।
अब सेम एज इट इज आपका आता है एनओ का एमओ डायग्राम। अब आपको क्या चाहिए इसके लिए, एन की कॉन्फ़िगरेशन, यानी एन की कॉन्फ़िगरेशन जैसे हमने लास्ट टाइम लिखी one S two, two S two, two P three. इसी तरीके से ओ की, ओ की भी कॉन्फ़िगरेशन हम पहले लिख चुके हैं, वो हमें क्या लिखनी है, one S two, two S two, two P four. यानी ये सब लिखने के बाद आपको स्टेप बाय स्टेप वैसे ही चलना है, आपको एटॉमिक ऑर्बिटल और उसके बाद क्या बनाना है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। अब आपकी, जैसे मैंने बताया कि आपने जब भी कार्बन और ऑक्सीजन की बात करी तब आपने वहां पे क्या लिया, एनर्जी डिफरेंस लिया। तो उसी तरीके से आप क्या करेंगे, एन एटम के लिए भी ले लेंगे डिफरेंस और ओ एटम के लिए अलग से ले लेंगे। यानी ये एन एटम की एटॉमिक ऑर्बिटल हो गई और ये ऑक्सीजन एटम की एटॉमिक ऑर्बिटल्स। यानी ये आपने सबसे पहले क्या लिया, वन एस, यहाँ पे भी आपका क्या आ गया, वन एस। अब इसी तरीके से आपने एटॉमिक ऑर्बिटल से क्या बनाया, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। अब इससे आप क्या बना रहे हो, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। अब मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल मैंने जैसे लास्ट टाइम भी बताया कि सिग्मा कहाँ बन रहा है आपका, एस में हमेशा ओवरलैपिंग करके क्या बनेगा, सिग्मा। तो जहां सिग्मा बना वो आपकी बॉन्डिंग ऑर्बिटल और जहां सिग्मा स्टार बना वो आपकी anti bonding orbital. Same as it is आप क्या करेंगे, टू एस के लिए लेंगे और एनर्जी डिफरेंस थोड़ा सा मेंटेन रखेंगे। अब इसके लिए आपने क्या लिया, दोनों के टू एस। अब टू एस में भी आपका सेम एज इट इज क्या आ जाएगा, बॉन्डिंग ऑर्बिटल यानी सिग्मा टू एस, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, सिग्मा स्टार टू एस। अब ये चीज आपको हमेशा याद रखनी है कि आप नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पहले काउंट करेंगे, यानी आपको ये देखना है कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स 14 है या 14 से ज्यादा है। उसके बेसिस पे आप क्या करेंगे, अपना पी का स्प्लिट करेंगे। यानी पी आपका क्या है, two P x, two P Y, two P Z. अब इसी तरीके से यहाँ पे two P x, two P Y और टू पी जेड। ये आपका कौन सा ऑर्बिटल है, टू पी। ये आपका एन के लिए और ये आपका ओ के लिए। अब ये चीज ध्यान रखना थोड़ा सा कि एनर्जी गैप हमेशा मेंटेन रखना है, कि इसको थोड़ा सा नीचे की तरफ ड्रॉ कर लें कि आपका two P x, two P Y और टू पी जेड।
अब ये चीज हम हमेशा बताते हुए आए कि जेड में हमारा कैसा बॉन्ड बन रहा है, सिग्मा, और यहाँ पे हमारा, हमारा क्या बना, दोनों पाई बॉन्ड, ये सिग्मा, ये हमारा पाई बॉन्ड। अब आपको एक चीज याद रखनी है कि आपके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए, three plus eight, three plus eight sorry, ये इधर हो गए आपके सेवन और ये इधर हो गए आपके एट। तो अब आपके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए, फिफ्टीन हो गए। अब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आपके फोर्टीन से ज्यादा हैं, तो यानी आप कौन सा स्प्लिट करेंगे, वन टू टू वन, यानी जो आपने ओ टू में किया, यानी वहां पे आपके कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स थे, सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन्स थे। तो सिक्सटीन के लिए जो आपने स्प्लिट किया वही आप फिफ्टीन के लिए करोगे, क्योंकि दोनों ही नंबर आपके क्या हैं, फोर्टीन से ज्यादा हैं। तो वन के लिए यानी यहाँ पे आपके सिग्मा, ये दोनों आपके पाई, और यहाँ पे दोनों आपके पाई, और यहाँ पे आपका सिग्मा। अब आप क्या करेंगे, ये चीजें बना लेंगे, यानी पाई, यानी नीचे आपका क्या आ रहा है, सिग्मा बॉन्ड आ रहा है, यानी यहाँ पे आपका क्या आ गया, सिग्मा, और ये कहाँ बन रहा है, टू पी जेड में। ये कहाँ पे आया आपका, टू पी जेड में। अब इसी तरीके से आप क्या करेंगे कि आप यहाँ पे अपने दोनों पाई बॉन्ड दिखा देंगे, यानी पाई टू पी एक्स और पाई टू पी वाई। ये चीज आपको हमेशा याद रखनी है कि आपने कौन सा स्प्लिट किया और किस हिसाब से, यानी आपको हमेशा सिर्फ एक चीज याद रखनी है कि आपके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के बेसिस पे आपने क्या किया, इसको ड्रॉ करना शुरू किया। अब आपके पास क्या आ जाएगा ऊपर, एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स आ जाएंगी। एंटी बॉन्डिंग में आपका क्या आया, pi star two P X, और आपका क्या आ जाएगा, pi star two P Y. अब ऊपर आपका क्या आ गया, sigma star two P Z. ये चीज आपको याद रखनी है कि आपने क्या किया, इसको स्प्लिट कर लिया। अब जैसे ही आपने स्प्लिट किया तो अब आपको क्या करना है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फिल करने हैं, यानी जितने इलेक्ट्रॉन्स आपके पास अवेलेबल हैं वो इलेक्ट्रॉन्स आपको फिल कर देने हैं। यानी आपको ये पता है कि नाइट्रोजन के पास एस में कितने हैं, वन एस में टू इलेक्ट्रॉन्स, टू एस में भी टू इलेक्ट्रॉन्स, और यहाँ पे कितने हैं, थ्री इलेक्ट्रॉन्स। इसी तरीके से ऑक्सीजन में भी इसके वन एस में टू, टू एस में टू, और यहाँ पे आपके क्या हो गए, फोर इलेक्ट्रॉन्स। तो जैसे ही मैंने पहले बताया कि सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन फिल करेंगे, उसके बाद आप क्या करेंगे, फोर्थ इलेक्ट्रॉन को फिल करेंगे। अब आपको क्या करना है, सेम पहले की तरह सिग्मा में टू इलेक्ट्रॉन्स, सिग्मा स्टार में टू इलेक्ट्रॉन्स। ये चीज आपको पता चल ही गई कि आपने क्या किया, एक इलेक्ट्रॉन इधर से और एक इलेक्ट्रॉन इधर से, इसके बाद आपने क्या किया, दोनों का ओवरलैपिंग कराया।
ये चीज हो गई। अब इसके बाद सेम वही प्रॉब्लम आता है हमारा पी में, जहां पे बच्चे सबसे ज्यादा मिस्टेक करते हैं। तो आपको क्या याद रखना है कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, इधर आपके थ्री और इधर आपके फोर, यानी टोटल सेवन इलेक्ट्रॉन्स। अब आप ये चीज देखें कि आपका जब सिग्मा बॉन्ड बना तो दो इलेक्ट्रॉन्स है, यानी जब भी आप बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन्स फिल कर रहे हैं तब आप क्या करेंगे, पेयरिंग करके इलेक्ट्रॉन्स फिल करेंगे। तो ये पेयरिंग आपकी यहां तक हो गई, यानी आपके सिक्स इलेक्ट्रॉन्स। अब आप जंप करेंगे आपके एंटी बॉन्डिंग में, यानी ये आपकी कौन सी ऑर्बिटल्स हैं दोनों, एंटी बॉन्डिंग, यानी ये हो गई आपकी एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल। अब ये एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल, इसमें आपका क्या होगा, इलेक्ट्रॉन एक रिमेनिंग है और वो एक इलेक्ट्रॉन आपका यहाँ जाएगा, यानी आपने क्या किया, अपने एक इलेक्ट्रॉन को ऊपर pi star two P X में फिल कर दिया। अब इसके बाद आपका क्या टास्क आता है कि आपको क्या लिखना है, एमओ कॉन्फ़िगरेशन लिखनी है। अब आपको एमओ कॉन्फ़िगरेशन लिखनी है तो वही स्टेप बाय स्टेप ही आपको लिखनी है कि आपको क्या लिखना है। पहले सिग्मा वन एस, उसमें आपके पास टू इलेक्ट्रॉन्स, फिर सिग्मा स्टार वन एस टू, इसमें आपके पास टू इलेक्ट्रॉन्स, फिर इसके बाद आपका क्या आता है सिग्मा टू एस, इसमें भी आपके पास टू इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है। अब इसके बाद आपका क्या आता है सिग्मा स्टार टू एस, इसमें भी आपके पास टू इलेक्ट्रॉन्स। अब इसके बाद आपका क्या आता है सिग्मा टू पी जेड, यानी सिग्मा टू पी जेड, यहाँ पे भी आपके पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू इलेक्ट्रॉन्स। अब इसके बाद आपने क्या लिखना है, अपने पाई बॉन्ड्स लिखना है। और आपको ये चीज पता है कि पाई कहाँ बन रहा है, टू पी एक्स में, वहां पे भी आपने टू इलेक्ट्रॉन्स फिल किए, ये वाले टू इलेक्ट्रॉन्स, और इसी तरीके से आपने पाई टू पी वाई में भी कितने इलेक्ट्रॉन्स फिल किए, टू इलेक्ट्रॉन्स। अब इसके बाद आपने जंप करके कहाँ फिल करने हैं इलेक्ट्रॉन्स अपने, जो आप ऑलरेडी फिल कर चुके हो आपने उसको लिखना है, यानी आपने क्या लिखना है, pi star two P X, और यहाँ पे आपका क्या है, वन इलेक्ट्रॉन। आपको हमेशा ये याद रखना है कि आपके जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं उतने ही आप मेंशन करोगे, यानी जो आपका यहाँ पे वन है, यानी इस ऑर्बिटल में, तो आपने इसको वन मेंशन करना है। यानी कभी भी आप ये मिस्टेक नहीं करोगे कि आपने यहाँ टू इलेक्ट्रॉन्स फिल किए हैं पूरे में तो आपका यहाँ भी टू ही आएगा। आप इस तरीके से इलेक्ट्रॉन्स लिख रहे हैं जो आपने यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स नीचे से लेके ऊपर तक फिल किए हैं, यानी ये जो आपकी एमओ ऑर्बिटल्स हैं इसमें आपने इंक्रीजिंग एनर्जी की फॉर्म में जो इलेक्ट्रॉन्स फिल किए हैं। अब आपका नेक्स्ट स्टेप आपको याद ही होगा कि आपको क्या कैलकुलेट करना है, आपको कैलकुलेट करना है इसका बॉन्ड ऑर्डर। अब आप बॉन्ड ऑर्डर कैसे कैलकुलेट करेंगे, वही फॉर्मूला जो हम अभी तक लगाते हुए आ रहे हैं, यानी N B minus N A.
अब आप एन बी कैलकुलेट करो, यानी number of electrons in bonding orbitals, यानी two plus two four six और ये टू एट प्लस टू टेन, यानी टोटल इसमें कितने हो गए, टेन इलेक्ट्रॉन्स हो गए। अब आपको क्या कैलकुलेट करना है, एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स। अब आपके एंटी बॉन्डिंग कौन से हैं, two plus four plus one five, यानी कितने इलेक्ट्रॉन्स हो गए, फाइव। अब आपका ये वैल्यू आ गई टू पॉइंट फाइव। अब हमारा ये है कि हमारा बॉन्ड ऑर्डर टू पॉइंट फाइव भी आता है, यानी हमें ये एमओटी थ्योरी ने बताया था कि हमारा बॉन्ड ऑर्डर डेसिमल में भी आ सकता है, यानी टू पॉइंट फाइव यानी हाफ फ्रैक्शन में भी आ सकता है। यानी अब आपको क्या बताना है इसका थर्ड, कि मैग्नेटिक बिहेवियर कैसा होगा। जैसे हम अभी तक कैलकुलेट कर रहे थे सबका बॉन्ड ऑर्डर और मैग्नेटिक बिहेवियर, तो एज इट इज हम इसका मैग्नेटिक बिहेवियर भी बता सकते हैं। किसके बेसिस पे, नंबर ऑफ पेयर्ड और अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स के। अब यहाँ पे ये जो आपको एक इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहा है, ये आप बता सकते हैं कि ये क्या है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। तो आप अपनी वही ट्रिक लगा दीजिए, यूपी पीडी। अब आपको क्या पता है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो ये क्या हो गया आपका, पैरामैग्नेटिक इन नेचर। अब ये आपका क्या हो गया, पैरामैग्नेटिक इन नेचर। यानी एग्जाम में आपसे कोई भी डायग्राम पूछता है N two, O two, C O, N O, तो आप इनका मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम बहुत अच्छे से ड्रॉ कर सकते हैं। अब इसके साथ साथ आपको क्या तीन चीजें मेंशन करनी है जो कि आपको हमेशा करनी है। Number one MO configuration, number two bond order, और third one is magnetic behaviour, कि वो आपका डायमैग्नेटिक है या वो आपका पैरामैग्नेटिक है। वो आप यूपीपीडी वाली ट्रिक से बता सकते हैं बिना किसी कंफ्यूजन के। अब ये आपका पहला लेक्चर खत्म हो चुका है, जिसमें हमने पार्ट वन में ये बताया कि आपके एमओ डायग्राम्स कंप्लीट हुए चार मॉलिक्यूल्स के, यानी N two, O two, C O plus N O. अब सेकेंड पार्ट में हम लोग कंटिन्यू करेंगे एच एफ मॉलिक्यूल किस तरीके से बनेगा और एच सी एल मॉलिक्यूल किस तरीके से बनेगा। उसके बाद हम एमओटी थ्योरी जो है उसके पोस्टुलेट्स पढ़ेंगे। अभी तक हमने डायरेक्ट डायग्राम बनाना सीखा है, वो इसलिए ज़रूरी था क्योंकि आपको कुछ कुछ चीज़ें एंटी बॉन्डिंग और बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स का पता होना चाहिए कि डायग्राम बनेगा कैसे। अब हम इसके बाद इसकी जब थ्योरी पढ़ेंगे तब आप इसको बहुत अच्छे से रिलेट कर पाएंगे। Thank you so much.